असलाम अलेकूम इन वेरी गूड मॉर्निंग जागो लाहॉर के साथ मैं हूँ सेयद आर्मिलाहसन और आप सबको जुम्हा मुबारिक हो जिनाम और आज जब सुवा में तयार हो रही थी तो मैंने अपने ड्रेस को जब हांग किया तो सब कूशे लगे मैं साथ को स्पेशल श आज तो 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 आज आपको हम कुछ पाकेज भी दिखाएंगे और बात करेंगे एक बहुत ही जबदिस किसम के शायर थे मुसंनिफ थे कॉलम निगार थे मुस्लिम सूफी थे और उनकी परस्नालिटी का जो एक चाम था वो बहुत डिफरेंट था क्योंकि मैं अपने वालत साप से इनके बारे में सुना क्योंकि मेरे वालत साफ उनके शागिर्द भी रहे और उन्होंने मुझे बताया भी कि इनकी जो परस्नालिटी है वो बढ़ी डिफरेंट थी और ब 15 जन्वरी 1929 को खुशाब में पैदा होने वाले वासफ अली वासफ के बारे में अगर ये कहा जाए कि मुम्किन नहीं मुझसे ये तर्जे मुनाफकत ऐ दुनिया तेरे मजाज का बंदा नहीं हूँ मैं तो बहुत मुनासिब होगा गोई याम जवानी के दौरान उन्होंने इस उम्र के बहुत से रास्ते मापे जरूर लेकिन पिर जो तुबियत सूफियस्म की तरफ माईल हुई तो उनकी जुबान से एकवाल की ऐसी बरसात बरसी जिसमें एक जमाना भीगा अगर एक तरफ इस शक्सियत की उर्दू और पंजाबी शायरी हमें अजली हकीकतों से आशकार करती नजर आती है कि एबंसन मोती अन्मोल हंजूस साम के रखना कोल शहर दिबूवे खुल जावन गे पहले दिलदा बुआ खोल तो दूसरी तरफ उनकी तसनीफ में मौजूद उनके एकवाल तादेर दिलों को जज़वाय ताजा बखशते रहेंगे आपकी सांस और गिंती के दिन मुकरर हो चुके हैं कोई हादसा आपको पहले मार सकता है ना कोई हिफाज़त आपको देर तक जिन्दा रख सकती है जैसी अजले हकीकत को एक मरतबा फिर आशकार करने वाले वासफ अलीवासफ 18 जनवरे 1993 को खाल के हकीकी से जामिले जी जिनाब वासेफ अलिए वासेश साब के हवारे से मने आपको पाकेश दिखाया और मैंने इनका एक जो इनकी बुक्स तो डेफिनियेटली हुमारे घर पर मौझूद होती है लेकिन मेरे वालेट साब ने मुझे बताया था कि जब उनकी शादी हुई तब वो इनके स्टु दो पार आपको झोड़ा दिया था और वो शेहरा था रोबावान अंब बड़ा बड़ा संभालगा रखा और उनकी बाते उनकी जो बोक्स है मैंने एक पर उस एक पर डाल शादी है और उनकी जो उनकी ननीचेरे थी तो वो है सादत असन मंटो की हवाले से, सादत असन मंटो की बात कीज़े तो आज उनकी भी बर्षी मनाई जा रही है, उनको बागी कहा जाता था, बगावत उनकी पहरो में नजर आती थी, लेकिन बहुत एक जो कहले माश्रे में जितनी बुराईयां थी, जितने जो उतको हा जो उन्होंने बयान भी किया लेकिन उसके साथ एक उन्होंने मेसिज जो दिया, उसके हवाले से हमारे पास एक पाकिज़ है, आपको वो भी बिखाता है इसका अतवार मंटो की तहरीरों का खासा था, इन्सानी फितरत के मतनाजे पहलूँओं पर जुर्रत मंदाना इजहार, 11 मई 1912 को लुद्याना में पैदा होने वाले मंटो ने धाई सौ से जायद अफसाने लिखे, आतिश पारे, टुबा टेक सिंग, और धुआ हो या फिर तारीफ पर अतराया, ना ही तनकीद से घबराया, उसके अफसानों में पसमांदा मौाशरों के तजादात की दास्ताने छुपी थी, मंटो के अलफाज ने जानी पहचानी दुनिया के ताफ़ उन्जदा हाकीकतों से परदा उठाया, मंटो की तहरीरें आज भी दुनिया क तो इस अजीम मुसनिफ की बारीक, बीन, आंक और उनके ख्यालातों मुशाहिदात से मतारिफ कराती हैं, सादत हसन तो इस दुनिया में 42 बरस गुजार कर चला गया, मगर मंटो आज भी जिन्दा है जी जनाब, सादत हसन मंटो के हवाले से हमने आपको पाकिश भी दिखाया और उनकी जो जिन्दगी है उस पर एक मुवी भी बनी थी और बड़ी जबदिस मुवी थी और उसमें सभमत खोसट नहीं डारेक्ट की थी और उन्हीं ने इसको लिखा भी था और सारा कुछ डार जाल होता है वहता है नाष्टे का यालि कि आपके दिन का आगास कभी कर नाष्टा क्या करना चाहिए और आजकल मैंने पनी खेविट बनाई या ने सुबह उठकर एक बोई अड़ना कहती है वानना में इससे भी बिलकुल जो कहले ना बिलकुल ही भी खाती थी तिया और नाष्टे की यह मिम एक हाले से हमारे करें नाष्टे को लिए है कि अथी नाष्टे की बात करते हैं वैसे तुम्हें चाहिए पूछत सम्क्राइब formation सुच्छता हमारी गिलकुल अप ही थीच तुर्म आपके हो किसमें ठीक धिन कुछतना टो इस भी गोड़ना च्छता हो करते हैं वो अपनी मामुलाते हैं जिन्दिगी में ज्यादा अक्टिव होते हैं उन लोगों के बरक्स जो के नाश्ता छोड़ देते हैं कि आप एक से अर्मिला दिखाऊगा बड़े अर बड़े जल्दी तेजी में नाश्ता भूल जाते हैं और कभी-कभी हम करते हैं नहीं और आप देखिए कि नाश्ता वो इंपॉर्टेंट मील है कि डू ब्रेक्फास्स लाइग कि आप एक तो आपको इस तो स्किप नी करना चाहिए दूसरी बात है इसमें काबोहरे इसमें पैट्स प्रूटी इसमें माइक्रो मिनराल हैं फूट जूसे मतलब आपके तमाम करते हैं या मदर्स अकसर देर ही होती हैं तो फिर उसके बावजूद भी नहीं करते हैं क्योंकि सेकिंड मील अगर लंच आपने कर लिया और डिनर बहुत जादा कर लियों कि अकसर होकाद तो पाकिसान में देखने में आया है कि ब्रेक्फास्ट और लंच स्किप कर दिया जाता है और डिनर में लॉट अफूद आइटम्स अब और बाद में जब सुपर्ट तो तबीयत खराब होती है और बहुत सी हार बर्निंग होती है और उसके लाव रस्लेस हो जाती है चिरच़दा पना जाता है बहुत से प्रॉब्लम्स हैं जो कि ब्रेक्फास्ट आप नह जाए जाए मेल और आपको बात्चाहों की तरह करना जाए प्लाप पर मीम में क्या आएगा नाश्ते में क्या चीज और नुटन इस इंपर्टन है हमारे बिदो रूब्लमन हेल्दी इंडिविजल की बात की जाय तो इसमें बैसिकली जैसे बिफृर्ट उड़र इसमें पर मुरबा या गाजर का मुरबा उसकी साथ ऐलमन डॉयल सुभा ब्रेकफास में और अगर बच्चा भी बहुत कमजोर हैं मतलब अकसरों काट जो लोग हमें लोग सुन रहे हैं और बच्चे बहुत बहुत बीक होते हैं तो वो भी अगर चलता इस पगो ले ग्लास पानी में गर सुभा इट करें बाध अगरें बहुत अचा है अपल ज्रेफूट बनाना से और मसमी चा को जबा इतकर यह तमाम छीज़ें अपने ब्रेकफास में जुरूर आप दाध अचा ब्रूआ की बनाता ब्रूत ऐकाची बेड़र अपना की बनाट नवी प्रूट सुए है है त्ल स्बाइ बिलकुअ स्बाइब एप जा लिए नेजरी हैं अबर बार बार जया जा है वर टार लिवर को इस और अपर कर लिवर को अब चाहिए और आप के जा रिप लिवर के रिवर के लिवर की दिखना और इस यो लोग वेलुगों डूब एप तो एक दिन जा अब वह एग कि जिन लोगों ने वेट लॉस की तरह जाने हैं उनको आपने बता है कि ग्रेफूट जूस और उसके साथ सथ कॉफी जूसरे बिल्ग इसके इलाबा अगर डाइट की बात करें बहुत सारे लोग जब डाइटिंग कर रहो तो वह मेल स्किप करते हैं इस पेशली ब्रेकफास् इस दो क्योस आपके सबस्सक्राइट और यह जा रहाता सबस्क्राइड स्क्राइब इस जा। आपके सबस्क्राइब करतेैं तो बेस OBS अगर डेभ गड़ने हैं पर क्यूनितस्ट दॉर्च किंग आप रहतं ही एफ जादा श़्या वालिवारीसिएः कर लियाप लोग और ब्रेक्फास्स किप करने का बहुत बहुत नुकसान है कि असमे ब्लॉड प्रेशर भी आपका रिख रिजा ऑप इंवेट लेवल हो जाता है उसके बाद आपका सिपल बीकिल लोग पूर जाता है और आप इवन लेखिए कि जो लोग ब्राद्ट लेज़ खिप करते हैं तो उनके blood sugar level low be हो जाता है, hypoglycemia हो जाता है और उसमें आपको पिर आपको पिर आपके नेक्स्ट मील बी खिप कर दिया और थर्ड मील पे बहुत सी चीज़ लेने से आप एकदम से किसी ना किसी जो आपको किसी आपको कि कि आपको कि आपको कि किसी ना मतलब इस तरह नहीं होता तो जो breakfast है जो नाश्ता है वो एक छोटे बच्चे से लेकिंगे इसको भी 2-2 आरली, 2-4 आरली फीद देते हैं उसी तरह एक बिमार इंसान के लिए नाश्ता होतना है इंपोर्टेंट है अर्मिला मेरे अपने देखने में ऐसा आया कि कई ऐसी तो आप यह देखिए कि अपने ताइमिंग जो है वो कहते है खाना बरवक्त खाएं और portion size control करेंगे कुछ मतलब इस अलसों इंदा new resolution तो कि आपने यह चीज़ें अपनी life में और diet में एड करेंगें कि आप इस बहुत से बिमारियों से बचते हैं ना सिरु यह बलकि आपकी प्रवातीन कोई अपने इस बिमारी आई कहां और वैसे भी राइत में तनी ही सारी चीज़ें जो बहुत साले मसारी जो हैं बिलकुल और specifically वह खावतीन जो कि अपनी अडली डाइकिशन करती है और लेटर ओन कोई पता नहीं चलता को बिमारी आई कहां से बिद्ध और एक आती है तो उसको समझ भी नयाता कि साथी साथ उनको किद्नी है लिवर है लॉट फ्रॉब्लम्स आ देर तो यहां बिमारी बताती चलूगी खाना बरवक्त खाना और खाना हेली मिल्स करना ठीक है आप अपने खाने पर अगर अपनी प्लेट पे कुछ स्पेंड कर लेते तो आप नाशता करें चाहे कभी-कभी आप पी सकते हैं जिसे जबीडिया ना काया यह बिल्कुल भी ऐसे नहीं है कि आप चाहे नहीं पी सकते हैं लेकिन ज्यादा कैफिन का टेक जो है इंटेक आपके लुक सांधे हो सकता है बाच्छाओं की तरह नाशता करें हेली नाशता क